हाई एब्रीवन बहुत समय पहले मैंने एक वीडियो डाली थी जिसके मैंने बतलाया था कि मेरे एक छोटा से एक एक शिरियन्ट थोड़ा हो गया था जिस वज़ाचे मैं बोल पाने में असमार्थ था जिसके बाद आप लोगों के बहुत सारे वेल विशेश मुझे तक ये और आप लोगों ने पेशेंटली मेरे ठीक होने की दुआ मांगी और बहुत वेट किया मेरा तो मुझे लगा कि मेरे ये धर्म है कि वापस मैं ठीक होगा आप लोगों को पुणा इस बारे में भी जानकारी दूं कि मैं ठीक हो चुका हूं तो पिछले 3-4 दिनों से मैं ने बोलना चारू कर लिया है हला कि मैं बहुत ज़्यादा भी नहीं बोल रहा हूँ पर मैंने 3-4 दिनों से बोलना इस्टार्ट कर लिया है तो आप सभी के वेल विशेश के लिए सबसे ते पहले बहुत बहुत शुक्रिया और मैं वापस से full flash form में कोशिश करूँगा कि जैसे पहले मैं help कर पा रहा था वैसे वापस से help करने के कोशिश करता रहूँगा आप लोगों की अब और मैं बोल भी पा रहा हूँ हलां कि मैं ज़्यादा भी नहीं बोलूँगा कि थोड़ा सा अभी भी problem है पर फिर भी जितना हो पाएगा उतना मैं करने की कोशिश करता रहूँगा और latest news जो मेरे पास फिलाल है मैंने भी ज़्यादा कुछ देखा नहीं ये निट पे फिर भी जो मुझे समझ आ पा रहा है तो उसके recording सबकी counting अच्छे है चल रही है round 1 में बहुत से लोगों को seat मुझे चुकी उनको बहुत बहुत बधाईया कई लोगों को उनके मन की seat मिली है उनको बहुत ही जादा बधाईया कई लोगों को थोड़ा सा compromise करना पड़ा है तो लेट सी अभी क्या होता है भी बहुत सारा राउंड समझे हुए है round 1 का जो reporting time था कहां college में 20 से 27 जनुरी तक था जो की खतम हो चुका है और मुझे लगता है कि यहने लेना था allotment या फिर यहने अपनी seat reserve रटनी सी उन्होंने admission ले लिया होगा मतलब reporting कर दी होगी और अप्ग्रेडरेशन के लिए भी डाल लिया होगा अगर किसी को अप्ग्रेड करना है तो round 2 का information बतला दूँ मैं क्योंकि कुछ ऐसे students मुझे messages मिले हैं कई लोगों के जो चाहा है थे कई लोग का miss हो गया हमें round 1 के बारे में पता नहीं चला हाला कि ऐसी गलती हमसे होनी तो नहीं चाहिए पर अगर ऐसा मिस हुआ है तो आप बिल्कुल ध्यान रखे अलार्टनेस के साथ कि अब सब्सक्राइब जयसे लाँर्श के लिए अगर और जो कर चुके है तो अपग्रेड्रेशन के लिए जो डालेंगे और इसी भी choice filling भी होगी और कई लोग बोलते हैं कि एकर choice filling lock नहीं हो पारा, तो जो locking process होगा, वो तीन बजाद होगा चे तारीक को, शे फर्वरी को तीन बजाद के बाद fooling process होगा. तो वो ठोड़ा ध्यान रखेगा और यहोंने करेंगके कोई सिरकल में होंगे पिरिए करें जो रही कैने या जो रहे हैं ऐ leuke ं तो उन्हें जरूर सलाह करें कोजिए कि दो फफरवरी से कोई परकार की यहां तो स्टे कनेक्टेड और वन्स अगें थैंक्यू सो मच फर आल यूर काइंड वेल विशेश और मुझे बहुत अच्छा लगा और अभी मैं बिल्कुल ठीक हूं और थैंक्यू सो मच